नमस्कार, Jharkhand News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। एम्स के डायरेक्टर ने बताया जून जुलाई में संक्रमण का प्रकोप ज़्यादा। खबरों के अनुसार एम्स के डायरेक्टर रणदीप गुलेरिया ने कहा कि भारत में अभी चरम पर संक्रमण नहीं पहुंचा है, जून जुलाई महीने में यह अपने चरम पर होगा। उन्होंने कहा कि देश में संक्रमण के आंकड़े जिस तरह से बढ़ रहे हैं, उन्हें देखकर यह कहा जा सकता है कि जून जुलाई के महीने में यह बीमारी अपने चरम पर होगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार आज राज्य भर में कई जिलों में तेज आंधी के साथ बारिश की संभावना है। मौसम विभाग का अनुमान है कि 10 मई तक राज्य का मौसम ऐसा ही रहेगा। ऐसे में पलामू, गढ़वा, रांची समेत कई जिलों में बारिश की संभावना है। तीन लाख लोगों ने झारखंड लौटने के लिए कराया पंजीकरण। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि लॉकडाउन के कारण विभिन्न राज्यों में फंसे झारखंड के करीब तीन लाख लोगों ने घर वापसी के लिए पंजीकरण कराया है। उन्होंने बिना किसी परेशानी के झारखंड वापस लाया जाएगा। उन्होंने बताया कि उनमें से ज़्यादा लोग मजदूर हैं। रेलवे ने बताया कि झारखंड एक ऐसा राज्य है जिसमें मजदूर के लिए विशेष ट्रेन का किराया भुगतान पहले ही कर दिया है। झारखंड में पाँच नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो पाँच पलामू जिले से हैं। झारखंड में अब संक्रमितों की संख्या एक सौ सत्ताईस से बढ़कर एक सौ बत्तीस हो गई, जबकि इकतालीस लोग ठीक हुए और तीन की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छप्पन हज़ार तीन सौ इक्यावन है, जबकि सोलह हज़ार सात सौ छिहत्तर लोग ठीक हुए और अठारह सौ नवासी लोग की मृत्यु हुई। हाई कोर्ट में मुकदमों की सुनवाई अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से। खबरों के अनुसार झारखंड हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल अबुल नाथ ने आदेश जारी किया है कि अगले आदेश तक मामलों की सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होती रहेगी। कोर्ट रूम में अधिकारियों, कर्मचारियों व वकीलों को उपस्थिति नहीं होगी और सिर्फ अति आवश्यक मामलों की ही सुनवाई की जाएगी। संक्रमण जांच बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है, सचिव। खबरों के अनुसार स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन कुलकर्णी ने कहा कि राज्य में जांच बढ़ाने का निरंतर प्रयास हो रहा है। झारखंड में पॉजिटिव मरीजों का ग्रोथ रेट दो पॉइंट पाँच दो प्रतिशत है तथा राज्य में अब तक पंद्रह हज़ार एक सौ तीस टेस्ट किए गए, जिसमें निन्यानवे पॉइंट एक सात प्रतिशत की रिपोर्ट निगेटिव आई है। विद्यालयों में बच्चों से ली जाएगी पुरानी किताबें। खबरों के अनुसार सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों से पुरानी किताबें वापस ली जाएगी। किताबें वापस लेने के बाद नए सत्र 2020-21 की किताबें बच्चों के बीच वितरण किया जाएगा। नई किताबें सभी जिलों के प्रखंड कार्यालय तक पहुंचा दी गई है। शिक्षा मंत्री के आदेश के बाद विभाग ने किताब वितरण का प्रस्ताव तैयार किया है।
बंगाल व आंध्र प्रदेश से मजदूरों को लाने के लिए अफसर तैनात। खबरों के अनुसार झारखंड सरकार ने पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश में फंसे झारखंड के प्रवासी मजदूरों को लाने की व्यवस्था के लिए जिलेवार अफसरों का प्रतिनियुक्ति कर दिया है। सभी अफसर मजदूर का फ़ोन कॉल रिसीव करेंगे और उनका ब्यौरा रखेंगे। प्रवासी मजदूरों के लिए तैनात अफसरों का ब्यौरा इस प्रकार है। सुरेश प्रसाद भगत, जो कि बांकुड़, पूर्वी मेदिनीपुरी, हावड़ा, पश्चिमी बर्धमान के मजदूरों के लिए हैं, उनका मोबाइल नंबर है पंचानवे जीरो पचासी चौवालीस नौ सौ उनचास। आलोक कुमार, जो कि कोलकाता में फंसे मजदूरों के मदद के लिए हैं, मोबाइल नंबर है पंचानवे जीरो चौरासी सत्रह उनतीस। अजय कुमार पांडे, जो कि नदिया मालदा के लिए हैं, पंचानवे जीरो पचासी अड़तालीस एक सौ छियालीस। शेष अफसरों का मोबाइल नंबर आप वीडियो को रोककर देख सकते हैं। रांची के हिंद पीढ़ी में नए मजिस्ट्रेट तैनात, कंटेनमेंट जोन में कोई भी पास वैध नहीं। खबरों के अनुसार रांची का उपायुक्त की अध्यक्षता में टास्क फोर्स तथा कोषांग की बैठक हुई। उपायुक्त ने अधिकारियों को कई महत्वपूर्ण निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि हिंद पीढ़ी में नए मजिस्ट्रेट की प्रतिनियुक्ति कर दी गई है। नए मजिस्ट्रेट में राजेश्वर नाथ आलोक और आफ्ताब अहमद को तैनात किया गया है। कंटेनमेंट जोन और माइक्रो कंटेनमेंट जोन में कोई भी पास वैध नहीं होगी। कोई भी व्यक्ति न तो कंटेनमेंट जोन और माइक्रो कंटेनमेंट जोन में प्रवेश कर सकता है और न ही उस क्षेत्र से बाहर निकल सकते हैं। पंजीकरण कराने वाले मजदूर जरूरी नहीं घर लौट जाएंगे। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि अब तक कुल तीन लाख मजदूरों ने पंजीकरण कराया है। छोटी अवधि में इतने लोगों को वापस लाना बड़ी चुनौती है। जिसने भी पंजीकरण कराया है, जरूरी नहीं कि सब झारखंड लौटे। मुख्यमंत्री ने कहा, जो भी आना चाहते हैं हमारी सरकार उन्हें वापस लाने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। हम खुले दिल से उनका स्वागत करेंगे और उन्हें घर लेकर जाएंगे, इसमें कोई आनाकानी नहीं है। हैदराबाद से आठ सौ उनासी मजदूरों को लेकर श्रमिक स्पेशल ट्रेन जमशेदपुर झारखंड पहुंची। खबरों के अनुसार राज्य से बाहर फंसे मजदूर छात्रों को लाने की कोशिश तेजी हो गई है। कल हैदराबाद से आठ सौ उनासी मजदूर व अन्य यात्रियों को लेकर श्रमिक special train Jamshedpur railway station पहुंची। सभी मजदूरों का रेलवे स्टेशन पर स्वास्थ्य की जांच की गई। इस दौरान एक मजदूर को क्वारंटाइन सेंटर भेजा गया, जहां जांच रिपोर्ट आने के बाद उन्हें अपने घर भेजा जाएगा। शेष सभी मजदूरों को बस द्वारा अपने अपने स्थानों पर भेजा गया। झारखंड में कल नौ पॉजिटिव मरीज हुए ठीक। खबरों के अनुसार गुरुवार को रांची के रिम्स स्थित अस्पताल से नौ मरीज ठीक होकर निकले हैं। इन सभी की रिपोर्ट लगातार निगेटिव आई है। इस खबर से जिला प्रशासन सहित उन परिजनों के परिवारों वालों को खुशी है। साथ ही रिम्स रांची में पहली बार ऐसा हुआ है कि एक साथ नौ मरीज की रिपोर्ट निगेटिव आई है। रांची उपायुक्त ने कहा कि मेरी सभी रांचीवासियों से अपील है कि संक्रमण से बचे, दूसरों को भी बचाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें।
इंडियन रेलवे ने कल रात 26 श्रमिक स्पेशल ट्रेन रवाना किया। खबरों के अनुसार भारतीय रेलवे ने कहा कि गुरुवार शाम 26 ट्रेनों को रवाना किया गया है, जिसमें नई दिल्ली से मध्य प्रदेश में 1200 प्रवासी श्रमिक को लेकर जाने वाली पहली ट्रेन भी सम्मिलित है। रेलवे ने बताया कि सेवाओं की शुरुआत के बाद से गुजरात शीर्ष मूल स्टेशनों में से एक है, केरल दूसरा स्थान। उसके बाद रेलवे ने कहा कि ट्रेनें केवल तभी चलेगी जब उसके पास नब्बे प्रतिशत व्यस्तता हो और सभी राज्य टिकट किराया एकत्र करें। तेलंगाना में फंसे पचासी झारखंडी मजदूर पैदल निकले। खबरों के अनुसार झारखंड के पचासी प्रवासी मजदूर तेलंगाना के रंगारेड्डी जिला से पैदल निकल पड़े। रंगारेड्डी जिला के प्रशासन द्वारा उन्हें अपने राज्य झारखंड रेल के माध्यम से भेजने के लिए पाँच मई को एक जगह इकट्ठा कर सभी मजदूरों को घर भेजने के लिए पास बनाया गया था, परंतु बुधवार शाम उन्हें कहा गया कि उनका पास रद्द हो गया है। इसके बाद सभी मजदूर मजबूर होकर पैदल ही झारखंड के लिए निकल पड़े। झारखंड के चार जिलों में संक्रमण जांच करेगी दो प्राइवेट कंपनियां। खबरों के अनुसार झारखंड सरकार ने दो निजी लैब्स को राज्य के चार जिलों के संक्रमण जांच की अनुमति दे दी है। जांच के लिए प्रति व्यक्ति अधिकतम पैंतालीस सौ रुपया देना होगा। इन चारों जिलों में रांची, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो और धनबाद सम्मिलित है। इच्छुक व्यक्ति लैब्स में जाकर अपना जांच करा सकेंगे। लोहरदगा जिला के किसान को अगवा कर की गई हत्या। खबरों के अनुसार लोहरदगा जिला के भंडार थाना क्षेत्र अंतर्गत अपराधियों ने किसान को अगवा कर उसकी हत्या कर दी। किसान को घर से ही अगवा किया गया था। पहले मोबाइल ले लिया गया, फिर पत्नी को पानी लाने को कहा, उसके बाद लेकर वहां से निकल गए। पैदल आ रहे मजदूरों को मुख्यमंत्री ने पहुंचाई मदद। खबरों के अनुसार हैदराबाद से पैदल झारखंड आ रहे मजदूर को मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सूचना मिलने के तुरंत बाद मदद पहुंचाई। मुख्यमंत्री को ट्वीट के माध्यम से सूचना मिली थी, हैदराबाद से देवघर मजदूर आ रहे थे जिन्हें मदद चाहिए। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा, मुझे खुशी है कि लॉकडाउन में फंसे झारखंडवासी अपने घर सकुशल पहुंच रहे हैं। आपसे आग्रह है कि मुझे धन्यवाद मत कहिए, यह मेरा कर्तव्य है कि मुसीबत में फंसे मेरे राज्य के लोगों की मैं सेवा करूं। अभी भी राज्य में कई भाई बहन अपने घर आने के लिए उत्सुक हैं। राज्य सरकार पूरी कोशिश कर रही है। मुख्यमंत्री ने रेलवे को भाड़ा वसूली पर की आलोचना। खबरों के अनुसार Hemant Soren ने रेल यात्रा का पंद्रह प्रतिशत किराया राज्य से वसूलने के लिए केंद्र की आलोचना करते हुए कहा कि रेलवे के लिए अत्यधिक राजस्व का स्रोत होने के बावजूद झारखंड को कोई राहत नहीं दी गई। उन्होंने कहा कि उन्हें कौन समझाए कि वे विदेश से लोगों को विमानों के द्वारा वापस ला रहे हैं और देश में मजदूरों को ले जाने के लिए किराया वसूल रहे हैं, जिनके पास खाने के लिए भी पैसा नहीं है। जेपीएससी ने राज्य में तीन सौ अस्सी मेडिकल अफसर की नियुक्ति के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने की तिथि बढ़ा दी है। अब उम्मीदवार पाँच जून तक फॉर्म भर सकेंगे, जबकि शुल्क का भुगतान छह जून तक होगा।
झारखंड में फंसे दूसरे राज्य के लोगों जो अपने घर जाना चाहते हैं, उनके लिए झारखंड सरकार ने पंजीकरण की व्यवस्था की है। वैसे मजदूर या छात्र जो झारखंड से दूसरे राज्य में अपने घर जाना चाहते हैं, वे इस पोर्टल पर पंजीकरण करें। साथ ही अन्य राज्य में फंसे हुए मजदूर जो झारखंड आना चाहते हैं, वे झारखंड प्रवासी डॉट इन पर पंजीकरण करें। निजी अस्पतालों को खुला रखने का आदेश। खबरों के अनुसार निजी अस्पताल बंद रखे जा रहे हैं। ऐसे में निजी अस्पताल ने आवश्यक सेवा देने से इनकार किया तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, उनका लाइसेंस भी रद्द हो सकता है। इसे लेकर स्वास्थ्य सचिव ने आदेश जारी किया है। झारखंड के मजदूरों को वापसी के लिए नौ राज्यों ने मांगी सरकार से सहमति। खबरों के अनुसार प्रवासी मजदूरों के वापस भेजने के लिए पाँच राज्यों ने रोज दो ट्रेन रांची के लिए चलाने पर झारखंड से सहमति मांगी है। साथ ही कर्नाटक, बिहार, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल व उड़ीसा ने प्रतिदिन आज आठ मई से पंद्रह मई तक दो दो ट्रेनें चलाने की सहमति झारखंड सरकार से मांगी है। साथ ही मणिपुर, त्रिपुरा, मध्य प्रदेश व राजस्थान में भी प्रतिदिन ट्रेनें झारखंड भेजने की सरकार से सहमति मांगी है। ऐसे में सभी मजदूर सरकार से सहमति मिलने के बाद आज आठ मई से पंद्रह मई तक ट्रेन द्वारा झारखंड लौट सकेंगे। रिम्स में संक्रमण पॉजिटिव महिला का हुआ प्रसव। खबरों के अनुसार गुरुवार शाम साढ़े दस बजे हिंद पीढ़ी के गर्भवती महिला का प्रसव रिम्स में कराया गया। महिला का प्रसव सिजेरियन से कराया गया। दोनों जच्चा व बच्चा स्वस्थ हैं। मदद के बहाने अपराधियों ने मजदूरों को बना रहे हैं ठगी का शिकार। खबरों के अनुसार अपराधियों ने मदद के बहाने मेरे ही चैनल का नाम लेकर लोगों से एटीएम और मोबाइल नंबर लेकर खाता से पैसा उड़ा रहे हैं। Jharkhandi News आपसे विनती करता है, आप अपना पर्सनल डाटा किसी भी परिस्थिति में शेयर नहीं करें। आप अपना अकाउंट नंबर, एटीएम नंबर और मोबाइल नंबर किसी भी व्यक्ति को ना दे, ना ही कमेंट में लिखे। आप ऐसे अपराधियों से सतर्क रहे। मेरे इस चैनल के द्वारा आपको पैसा से संबंधित कोई भी मदद नहीं की जा रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.